आंवले के गुण सभी को पता है और आंवला खाना भी पसंद करने चाहते हैं सभी, लेकिन क्या होता है कि इसमें कड़वापन बहुत ज़्यादा होता है, बनाने का तरीका नहीं आता है। आज जो मैं आपको जूस की रेसिपी इसकी बताऊंगी, बहुत ही अच्छे तरीके से आप पसंद करेंगे इसे और आपकी बॉडी को करेगा ये डिटॉक्स। ये है हरा आंवला, सर्दियों में भरपूर मात्रा में आते हैं। आप इसका सेवन कीजिए, लेकिन इसका तरीका जो है ये बहुत अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। कईयों का कड़वा बन जाता है, कईयों को बहुत ज़्यादा बनाने के बाद इसे मन नहीं करता है खाने को, जैसे आंवले के मुरब्बा वगैरह हो गया तो उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़े मीडियम साइज़ के आंवले हैं, धो करके इन्हें थोड़ा सा पहुँच लिया था और उसके बाद हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे। अब यहाँ पर मैं चार आंवले लूँगी। वैसे तो दो आंवले अगर बड़े साइज़ के आपको मिल जाते हैं तो एक गिलास के लिए बहुत है। अब इसकी हमने कटिंग कर दी है, आप देख रहे हैं जो इसकी ये बीज है इसे हम अलग हटा देंगे। इस तरह से और आंवलों की भी हम कटिंग कर लेंगे। जैसे मैंने कहा कि हम चार आंवले काटेंगे और आंवले काटते टाइम पे आपको ध्यान रखना है कि बिल्कुल इसके छोटे-छोटे पीस ही करनी है, बड़े-बड़े नहीं करनी है। आंवले को जो छील के बचे हुए हैं इनकी भी मैं आपको आगे रेसिपी बताऊंगी, जानकारी दूंगी, तो वीडियो आपके एंड तक आप मेरे साथ बने रहिएगा। और ये देखिए मैंने छोटे-छोटे से टुकड़े करके सारे आंवले काट करके मैंने कर लिए हैं तैयार। और अब इन आंवलों को हम लेके चलते हैं एक मिक्सी के जार में। मिक्सी के जार में हम इसे डाल देंगे। आप चाहें तो पीसने वाले ग्राइंडर में भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने आपको दिखाने के लिए इसमें डाला है। अब इसमें डालेंगे हम आधी चम्मच के करीब जो चाय का चम्मच है वो इसमें डालेंगे हम जीरा। जीरा की मात्रा थोड़ी कम ही रखिएगा, ज़्यादा नहीं। यहाँ से मैंने छः से सात ली है काली मिर्ची जो इसमें डालेंगे। एक गिलास में आप तीन से चार काली मिर्ची आराम से डाल सकते हैं। थोड़े से लिए करी पत्ता, अगर बड़े पत्ते हैं तो चार से पाँच बहुत है, वैसे में छोटे-छोटे पत्ते हैं तो थोड़े से ज़्यादा ले लिए हैं। काला नमक डालेंगे दो चुटकी के करीब, ताकि इसमें थोड़ा सा ये फ्लेवरफुल ला सके। और अब इसमें डालेंगे हम एक कप के करीब इसमें पानी। जो भी गिलास में आप बना रहे हैं उस हिसाब से आप बना सकते हैं, कप में बना रहे हैं तो कप के हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। इसको हम पीस लेते हैं, बिल्कुल बारीक पीस करके इसे हम तैयार करेंगे। अगर एकदम हरे हरे आंवले होंगे तो इसका कलर होगा एकदम हरा हरा, और थोड़े से अगर पीलेपन में होंगे तो कलर होगा जो उसका थोड़ा सा पीला। एकदम बारीक पीस लेंगे। आपको जीरा दिखाई दे रहा है ना, ये बिल्कुल भी साबुत नहीं दिखाई देना चाहिए। एकदम बारीक पीस करके हमने जूस को तैयार कर लिया है।
और अब इसे हम एक बर्तन में छान लेंगे। मोटी चलने की सहायता से छानिएगा, नहीं तो इसमें से जो है इसका जो बचा है बुरादा, उसमें जो है ये छनता नहीं है। और इसे हम दबा दबा करके इसमें से निकाल देंगे। अब जो ये बचा है इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसे भी हम रखेंगे, क्योंकि आंवला किसी भी रूप में खाएं उसका फ़ायदेमंद रहता है, उसका प्रोटीन नहीं जाता है। ये जो आपके पास पिसा पिसाया बचा है इसकी मैं आगे बताऊंगी। अब ये जो जूस निकला है इसे पीना कैसे है, कब पीना है, ये देखिए एकदम निचोड़ करके जूस निकाल लिया है। अब इसे क्या करना है, अगर जब आप पीते हैं तो अगर आपके बाल रूखे हैं, बेजान हैं, बढ़ते नहीं हैं, तो आप बालों के लिए बहुत बढ़िया है। बालों के लिए जितने भी आप तेल लगाते हैं, शैम्पू लगाते हैं, सब फेल हो जाएंगे। जब आप अपनी अंदर की स्किन को, अपनी बॉडी को डिटॉक्स करेंगे ना, तो आपके बाल, आँख, दांत, स्किन एकदम चमकदार बन जाएगी। अगर आप भरी सर्दी में इसे आप रेगुलर ले लेते हैं तो आप देखेंगे आपको एकदम गर्मी, जो पूरी गर्मी बारिश आएगी उसमें आप में कुछ भी लेने को ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्रीम भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऐसी ये बन जाएगा। अब जो ये बचा हुआ है ना, इसको आप प्लेट में डाल दीजिए और डालने के बाद इसे आप थोड़ा फैला दीजिए। देखिए अभी मेरे पास थोड़ा है, जब मैं पूरा इसे बना लूँगी तो मैं पूरा भी इसे डाल करके इसी ते ही मैं सुखा लेती हूँ और सुखाने के बाद ये पाउडर बन जाता है। धूप में इसे ले जा करके हम इसे सुखा देते हैं ताकि ये अच्छे से सूख जाए। अब हम चलते हैं, देखिए धूप में मैंने इसे रख दिया है, ये सूख जाएगा शाम तक और मैं इसे अच्छे से फिर बाद में दोबारा से इसे छान करके एक डब्बे में पैक करके रख दूंगी। चाहे इसे आप खाना खाने के बाद खाएं, ये पेट के लिए एकदम रामबाण औषधि आपकी बन करके तैयार हो जाएगी, या फिर आप कभी आंवले के पाउडर के रूप में भी आप इसे यूज में ले सकते हैं। अब एक कांच का गिलास लेंगे, कांच के गिलास में ही लेना ज़रूरी होता है इसे। और इसे हम देखिए जितना हमने सिर्फ चार ही आंवले लिए थे, छोटे छोटे साइज़ के थे ना तो चार लिए थे, बड़े साइज़ के हैं तो आप दो ले लीजिएगा। और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे शहद, शहद अच्छी कंपनी का लीजिएगा और इसे हम मिक्स करेंगे। शहद और आंवले का रस आपको पता है हमारे आयुर्वेद में भी और हमारे बड़े बुजुर्ग जो है इसमें ये बताया है कि इससे आंखों की रोशनी अगर आपकी कम है तो वो धीरे धीरे सही होने लग जाती है। और इसे पीना कब है, खाली पेट आप पी सकते हैं इसे बेहिचक। लेकिन कईयों को क्या है, जब आप पीते हैं ना तो कईयों को थोड़ी सी इसकी अलग सी लगती है कि हम इसे पी नहीं सकते। लेकिन ये जो मैंने आपको जूस बताया ये इसका टेस्ट इतना अच्छा है, जैसे ऐसे लगेगा आप कहीं से किसी जैसे जूस पी रही हैं, आपको ऐसा लगेगा। और एक स्ट्रॉ डालिए, इसे पीजिए। स्ट्रॉ क्यों डालनी है, क्योंकि सीधा दांत में नहीं लगना चाहिए, इससे खट्टेपन से दांत खराब हो जाते हैं। ये जो छोटी छोटी सी जानकारी होती है ना, ये मैं आपको एक एक चीज़ की जानकारी दे देती हूँ, इससे आपको बिल्कुल भी कोई चीज़ की दिक्कत नहीं होती है बाद में। और इससे क्या होता है, जब आप इसे पीते हैं, हाजमा तो एकदम ठीक होता है, बॉडी इतनी डिटॉक्स हो जाती है कि आपका शरीर जो एकदम थुलथुला सा लगता था वो एकदम स्लिम होने लग जाएगा, आपके शरीर में हल्कापन महसूस होने लग जाएगा। जितनी भी बीमारी है, आंवला एक ही दवा है, सभी को पता है ना। तो आप इस चीज़ का जो मैंने आपको बताया ना, जूस बनाने की जो है, बालों को घना करेगा, ये तो आपको सभी को पता लग, चल गया है। स्किन को अच्छा करेगा, ये सभी को पता लग गया है। और जो है ना नेल्स वगैरह जो ख़राब होते हैं, जो नेल्स विटामिन सी की वजह से जो ख़राब होते हैं, वो भी जो है इससे सही हो जाते हैं। अगर वीडियो पसंद आ रही है, मेरी मेहनत पसंद आ रही है, तो आप एक लाइक ज़रूर दे करके जाइएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपनों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि मुझे आगे बढ़ने में आप लोग का सपोर्ट मिल सके। और मुझे आप लोग के लिए क्या बनाना है ये भी मुझे ज़रूर आप बताइएगा। मिलती हूँ ऐसी एक नई वीडियो के साथ, तब तक आप लोग देखते रहिए MEENU GUPTA KITCHEN। Thank you.